कौनसी बॉल पर विकेट मिलने की संभावना जादा होती है यौर कर्ट, स्लोर, आउट स्विंग, इन स्विंग, बाउंसर, सौट पेज, कटर, या आम बॉल, कुकली, या फुल, लेंद बॉल, एट्सेक्टरा ये जानकारी अगर आपको पता होगी तो अब फेंटेसी टीम बनाते समय आपके बहुत काम आएगी और परफेक्ट तरीके से आप अपनी टीम बना सकेंगे, अगर आप खुद क्रिकेट खेलते हो तो इस वीडियो को देखने के बाद आप बैट्समेन को विकेट पर टिकने ही नहीं दोगे, आप वीडियो को पूरा देखते हो पर सबस अगरी स्थिधी में बैट्समेन क्रोस खेलने की स्थिधी में अपना विकेट बोल्ड या अलबी डवीडियो के रूप में योरकर बॉल पर देजाता है। Slower ball useless ball का इस्टेमाल जादतर आखरी के ओबरों में करते हैं जब batsman जादतर balls को हिट करने की कोसिस करते है Slower ball इसर बattsman को चक्तमा देने के लिए डाली जाती है जिस पर विकेट मिलने के चंस बहुत कम होते हैं और batsman sits को ठीक से h Kenneth नहीं कर पाता अगले बॉल की बात करें तो वह सौटपिच बॉल है जोरकर बॉल डालने वाले बॉलर भी सौटपिच बॉल डालना शुरू करते थे हैं बड़े ग्राउन पर सौटपिच बॉल पॉवर प्ले के बाद विकेट लेने के लिए सबसे अच्छी बॉल है आखरी के उबरों में ज़्यादतर बॉलर सौटपिच बॉल का इस्तमाल करते हैं और कई वार बैटस्वेन पावर प्ले में भी फस जाते हैं इसी सौटपिच बॉल पर इन स्विंगर बॉल उन बैटस्मेन को डाली जाती है जो ज़्यादतर आगे निकल कर खेरना पसंद करते हैं और ऐसे बैटस्मेन बॉल को हिट नहीं कर पाते हैं इन स्विंगर पर विकेट मिलने के चांस भी एबरेज हैं लेकिन लेट हैंड बैटस्मेन का बहुत ज़्यादा चांस होता है इन स्विंगर पर आउट होने के आउट स्विंगर बॉल आउट स्विंग बॉल पावर प्ले के ओबरों में डाली जाती है आउट स्विंग बॉल पावर प्ले के ओबरों में यूज की जाती है आउट स्विंग बाल पर बोल्ड या LBW होने के चांस बहुत दूर दूर तक नहीं होते आउट स्विंग पर सिर्फ बैट्समेन, सिलिप या विकेट कीपर को अपना कैच दे बैठता है पर अच्छे बल्लेवाज आउट स्विंगर पर कम ही आउट होते है आउट स्विंग लेफट हेंडर के लिए बहुत ही अच्छी बॉल है क्योंकि जादे तर लेफट हेंडर, लेग लपेटू, यानि की क्रॉस खेलने वाले होते हैं इसलिए उनको आउट स्विंग बॉल डाली जाए तो उनके विकेट मिलने के चांस बहुत जादा होते हैं पाउंसर, पाउंसर बॉल का इस्तमाल के वर डॉट बॉल डालने के लिए किया जाता है लेग स्पिन या ओफिस्पिन, ये लेग स्पिन या ओफिस्पिन बॉल बैट्समेन को स्टंप आउट कराने के लिए बहुत अच्छी बॉल है बैट्समेन आगे निकल कर खेलना पसंद करते हैं, उनको लैग और ओफिस्पिन बॉल डाल कर उनका विकेट लिया जा सकता है, ऐसी इस्तिती में बैट्समेन दो या तीन चोके या जखके भी मार सकता है, लैग या ओफिस्पिन बॉल पर, जोकि उन बॉलों को हिट करना भी बहुत आसान होता है, विकेट टू विकेट वाली बॉल, विकेट टू विकेट बॉल सबसे अच्छी बॉल है क्योंकि विकेट टू विकेट बॉल पर बैट्समेन को छे तरीके से आउट करने के चांस हैं, लेकिन विकेट टू विकेट वाली बॉल में बॉलर को चाहिए कि वाय हर बॉल पर चतुराई दिखाए विकेट टू विकेट बॉल पर बैट्समेन ऐसे छे तरीके से आउट हो सकता है क्लेन बॉल, LBW, स्टंप आउट, कैच आउट, प्लेडाउन और हिट विकेट के रूप में तो सबसे अच्छी बॉल विकेट लेने के लिए विकेट टू विकेट वाली बॉल है क्योंकि रन तो सभी बॉल पर आते हैं लेकिन अगर विकेट टू विकेट बॉल डालेंगे तो विकेट मिलने के चांस हर बॉल पर होते हैं बैट्समेन के स्टांस को देखकर बॉल को चतुराई से डालें विकेट टू विकेट बॉल डालने वाले बॉलर को अपनी टीम में जरूर डालें क्योंकि वह एक से दू विकेट जरूर निकाल ही लेते हैं क्योंकि मैं खुद भी क्रिकेट खेलता हूं ग्राउन पर होने वारे एक्टिविटी के एक्सपिरियंस को ध्यान में रखते हुए सारी जानकारिया आपको दे रहा हूं जो क्रिकेट खेलते हैं या देखते हैं वह अपना एक्सपिरियंस हमें कॉमेंट में बताएं अरे भाई इस चैनल को कर दो सबस्क्राइब और कर दो और वीडियो को लाइक क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है चैनल का गरो सिर्फ आपके सबस्क्राइब से होता है कर दो नाप सबस्क्राइब